Good morning all of you. I hope you all are fine. Yes beta, today we will start a new chapter of Hindi A that is Nishpaksh Nyay. So firstly take your book Hindi A, page number 85, lesson number 15 Nishpaksh Nyay. Okay. Yes बेटा बहुत अच्छा चैप्टर है ये। इसमें टू फ्रेंड्स होते हैं बहुत अच्छे बहुत बेस्ट फ्रेंड होते हैं ठीक है? बट जब न्याय करने की बारी आती है तो वो एक दूसरे की दोस्ती छोड़कर न्याय को सर्वोपरि रखते हैं ओके सो बेटा लेट्स स्टार्ट अलगू चौधरी और जुम्मन शेख में गाढ़ी मित्रता थी। गाढ़ी क्या होता है? गहरी। अलगू चौधरी और जुम्मन शेख क्या थे? बहुत अच्छे दोस्त थे। दोनों को एक दूसरे पर पक्का विश्वास था। जुम्मन जब हज करने गए तो अपना घर अलगू के भरोसे छोड़ गए। जुम्मन एक मुसलमान थे और हज क्या होता है बेटा? मुसलमानों का तीर्थ स्थल जैसे हमारे गुरुद्वारा होता है, मंदिर होता है तो जुम्मन जब नमाज़ पढ़ने के लिए हज में जाते तो अपना घर जो है अलगू के भरोसे छोड़ जाते थे। इसमें चैप्टर में बेटा बहुत सारे उर्दू के वर्ड्स यूज़ किए गए हैं, ठीक है? हम ध्यान से करेंगे, हमें उनका मीनिंग भी पता होना चाहिए, ओके? अलगू जब बाहर जाते तो अपना घर जुम्मन को सौंप जाते। एक दूसरे पे इतना विश्वास करते थे, कहीं जाते तो अपनी सबसे कीमती चीज़ें जो घर में होती थी वो भी एक दूसरे के भरोसे छोड़ जाते थे। जुम्मन की एक बूढ़ी खाला थी, बूढ़ी खाला। खाला क्या होता है बेटा? जैसे जिनको जैसे मासी बोलते हैं ना तो ऐसे ही उर्दू में खाला बोलते हैं मासी को। जुम्मन के सिवा उनका कोई नहीं था, बूढ़ी खाला का कोई भी नहीं था जुम्मन के अलावा परिवार में। उनके पास थोड़े से खेत और घर था। जुम्मन ने लंबे चौड़े वादे करके सब कुछ अपने नाम करवा लिया। जुम्मन शेख जो कि अलगू का दोस्त था, बट उनकी एक खाला थी, बूढ़ी खाला थी, उनके पास कुछ प्रॉपर्टी थी जो कि जुम्मन शेख ने झूठे वादे करके उनसे अपने नाम करवा ली। कुछ दिन बाद जुम्मन का व्यवहार बिल्कुल बदल गया। जुम्मन की पत्नी गर्म मिजाज की थी, गर्म मतलब थोड़ा झगड़ालू टाइप थी। वह खाला को रोज जली कटी बातें सुनाती, मतलब उनसे लड़ाई करती, खाला से, बूढ़ी औरत जो थी उनसे लड़ाई करती थी। वह कहती, बुढ़िया न जाने कब तक जिएगी, थोड़ी सी ज़मीन क्या दे दी, मानो हमें खरीद ही लिया। जो जुम्मन की वाइफ थी वो खाला को बहुत बुरा बुरा कहती रहती थी। जितना रुपा रुपया इसके पेट में डाल चुके, इतने में तो पूरा गांव खरीद लेते। खाला को रोज ऐसी ही कड़वी बातें सुनने को मिलती।
कुछ दिन तो खाला ने सुना और सहा, पर जब न सहा। यस बेटा, now turn next page, page number eighty six. Jumman की जो वाइफ है बेटा, खाला को काफ़ी बुरी बातें सुनाती थी, बट जब तक सुना गया खाला ने बर्दाश्त किया। जब बर्दाश्त नहीं हुआ तो बर्दाश्त नहीं हुआ तो उसने जुम्मन से शिकायत की। जुम्मन ने इस और कुछ ध्यान नहीं दिया। कुछ दिन तक यूँ ही रो धोकर काम चलता रहा। अंत में एक दिन मजबूर होकर खाला ने कहा, बेटा तुम्हारे साथ अब मेरा निर्वाह, निर्वाह क्या होता है बेटा, गुजारा करना नहीं हो सकता। तुम मुझे कुछ रुपए दे दिया करो, मैं पका खा लिया करूँगी। खाला ने जुम्मन को कहा कि बेटा तुम्हारे साथ मेरे अब नहीं बन पाती, मेरे मुझे भी अच्छा नहीं लगता बुरी बातें सुनना, तो एक काम करो, तुम मुझे महीने में कुछ पैसे दे दिया करो ताकि मैं कुछ अपना खाने का सामान खरीद सकूँ, अपनी जो रिक्वायर्ड थिंग्स हैं उनका सामान ले ले सकूँ। जुम्मन ने बेशर्मी से कहा, रुपए क्या यहाँ फलते हैं? अब बेटा जुम्मन शेख ने झूठे वादे किए और सारी प्रॉपर्टी पैसे खाला के अपने नाम करवा लिए, बट लिविंग बीइंग होने के नाते उनको भूख भी लगती है और चीज़ों की भी ज़रूरत होती है, तो उनको पैसे की नीड है, है ना। बट जुम्मन ने बेशर्मी से क्या कहा कि क्या पैसे यहाँ पे फलते हैं? खाला ने नर्मता से कहा, बहुत ही पोलाइट वे में कहा, मुझे भी कुछ रूखा सूखा चाहिए कि नहीं? खाला ने कहा, भाई अब मैं हूँ तो मुझे खाने को भी चाहिए कुछ। खाला बिगड़ गई। ओके, जुम्मन ने क्रोध से कहा, तो मैं यह थोड़ी ही समझा था कि तुम मौत से लड़कर आई हो। जुम्मन खाला की को इंसल्ट करते हुए कहते कि मुझे तो लगता कि थोड़े दिन में आप मर जाओगे तो ये सारी प्रॉपर्टी हमारी, बट ऐसा नहीं हुआ। तो जुम्मन भी उनको बुरा भला कहता है। खाला बिगड़ गई। उसने पंचायत की धमकी दी। खाला के पास और कोई ऑप्शन नहीं था। उन्होंने कहा कि मैं पंचायत करती हूँ और पंच ही जो है मेरा न्याय करेंगे कि तुमने झूठे वादे करके मुझसे प्रॉपर्टी ले ली थी, अब मुझे भी तो चाहिए कुछ। यह सुनकर जुम्मन इस तरह से हंसा जैसे कोई शिकारी हिरण को जाल की तरफ जाते देखकर हंसता है। अब जुम्मन को इस चीज़ का गुरूर था कि मेरे पास तो प्रॉपर्टी भी है, पैसे भी हैं और गांव में सब मुझसे डरते हैं, मैं तो काफ़ी ताकतवर हूँ, तो कोई पंचायत जो होगी पंच भी मेरे खिलाफ नहीं जाएंगे, ठीक है। तो उसको लगा कि भाई खाला जाएगी कोई बात नहीं, वापस आ जाएंगी। बेबस सा देख रहा था खाला को वो। वह बोला, हाँ ज़रूर पंचायत कर लो, फैसला हो जाए।
मुझे भी रात दिन की खटपट पसंद नहीं। अब खाला को परेशान करते थे वो, बट फिर भी वो कहते हैं कि मुझे खाला आ, मुझे जो खटपट है, लड़ाई झगड़ा पसंद नहीं है। पंचायत में किसकी जीत होगी इस बारे में जुम्मन को कोई संदेह नहीं था। संदेह मतलब डाउट होना। अब पंचायत में किसकी जीत होगी, अब जुम्मन को लगता मैं पावरफुल हूँ तो सब मेरे पक्ष में ही बोलेंगे, इसलिए उसको कोई डाउट था ही नहीं कि मैं हारूंगा। उसको ये था कि मैं मुझे ही जीतना है। ऐसा कौन था जो उसे शत्रु बनाने का काम कर सके? किसमें इतना बल था जो उसका सामा, सामना कर सके? आसमान के फरिश्ते तो पंचायत में आएंगे नहीं। अब जुम्मन शेख को ये था कि कोई भगवान तो आने से रहा, जो गांव के लोग हैं वो मुझसे वैसे ही डरते हैं, तो मेरे खिलाफ कोई जवाब नहीं देंगे, कोई मेरे खिलाफ नहीं जाएगा। इसके बाद कई दिन तक बूढ़ी खाला हाथ में लकड़ी लिए आसपास के गांव में दौड़ती रही। एक एक कदम चलना कठिन था, पर बात न्याय की आ पड़ी थी, इसका निर्णय जरूरी निर्णय ज़रूरी था। ओके बेटा, आज हम इस चैप्टर में इतना ही करेंगे। Okay, you will read this chapter yourself also. Okay, thank you so much.